हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो के माध्यम से यूपीएससी के द्वारा जारी किए गए नोटिफिकेशन पर चर्चा करने वाले हैं। यूपीएससी के इस नोटिफिकेशन में क्या नया है, क्या बदलाव किए गए हैं या फिर इस बिना बदलावों के ये नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। इन के साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इस एग्ज़ाम में कौन-कौन से व्यक्ति बैठ सकते हैं, कौन-कौन से अभ्यर्थी यहाँ पर बैठ सकते हैं, क्योंकि आपके लिए अच्छी खबर है कि यहाँ पर जो भी आपने मेहनत की है, अब तक आपने जितना कुछ पढ़ा हुआ है उसका आप टेस्टिंग करने की बारी है। आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं और अपनी सेवाएं जो होते हैं देश के लिए यहाँ पर दे सकते हैं। लेकिन इस सबसे पहले आपको अपना फॉर्म सही तरीके से भरना आना चाहिए, साथ ही आप उसके योग्य होने चाहिए। आप यहाँ पर एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन मांगी जाती हैं उस एजुकेशन क्वालिफिकेशन को फिलअप करने वाले होने, साथ ही साथ आपको जो पैटर्न और जो एग्ज़ाम है उसको वहाँ पर जो भी सब्जेक्ट वहाँ पर पढ़ने होते हैं वो उसकी भी अच्छी प्रिपरेशन होनी चाहिए। और जब आप हर तरीके से तैयार हो तभी आप एग्ज़ाम में बैठें। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर इस एग्जाम में बैठने के लिए आपके पास क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए, आपको फॉर्म कहाँ मिलेगा, कहाँ आप इसे फिलअप करेंगे, कब तक फिलअप कर लेना है, पदों की संख्या क्या है, साथ ही किसको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन छूट दी गई है, कितने अटेम्प्ट आप कर सकते हैं, पैटर्न क्या होगा, सिलेबस में किन किन चीज़ों को सम्मिलित किया गया है और आप इसे कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों के लिए आपके पास कितना समय है, इत्यादि चीज़ों को हम डिटेल से आज चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं यूपीएससी के इस नोटिफिकेशन में क्या कुछ नया है। तो सबसे पहले बात करते हैं यूपीएससी के कुछ इंपॉर्टेंट पहलुओं को लेकर। देखिए यहाँ पर UPSC union public service commission, आप इसके बारे में जानते होंगे, यहाँ पर इसका फुल फॉर्म है ये। आ, यहाँ पर उन्होंने अपनी डेट जारी कर दी है कि 12 तारीख को उन्होंने इसको अलॉटमेंट अर्थात नोटिफिकेशन आ गया था। और यहाँ पर हम बात करेंगे कि ये उन्होंने अपनी वेबसाइट पर, जिनको नहीं पता है तो आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, W W dot U P S C dot government dot in पर चले जाएँ। एक बार अपने स्तर पर भी नोटिफिकेशन को जरूर वहाँ पर जाकर पढ़ें, क्योंकि नोटिफिकेशन में कई सारी चीज़ें जानकारी होती हैं। एक सौ साठ पन्नों बासठ पन्नों का यहाँ पर नोटिफिकेशन है जिसमें बहुत सारी आपको जानकारियाँ देखने को मिलती हैं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर क्या-क्या महत्वपूर्ण जानकारी आपको देखने को मिलती है। देखिए यहाँ पर सीधा सीधा उन्होंने बोला है कि कैंडिडेट सबसे पहले एग्जाम में बैठने से या था फॉर्म को फिलअप करने से पहले इंश्योर कर लें कि वो एलिजिबल हैं इस एग्जाम के लिए अथवा नहीं। एलिजिबिलिटी अगर आपको चेकआउट हो जाती है, एलिजिबिलिटी क्या-क्या सारी चीज़ें उसके बाद में हम परिचर्चा करेंगे। यदि आप वहां पर एलिजिबल हो जाते हैं तो आपको यहां पर बताया गया कि आप इस वेबसाइट पर जा सकते हैं U P S C online dot N I C dot in पर और अपना फॉर्म वहां पर फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के साथ ही वहां पर एक फोटो आईडी कार्ड मांगी जाएगी। फोटो आईडी कार्ड के रूप में उन्होंने कहा है कि आप यूज़ कर सकते हैं कुछ चीज़ों को, जैसे कि आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस, ऐसे फोटो आईडी कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं। और यही फोटो आईडी कार्ड जब आप एग्जाम में बैठने जाएंगे, एग्जाम प्री का एग्जाम आप देने जाएंगे, मेंस का एग्जाम देने जाएंगे, तो वहाँ पर ये फोटो आईडी कार्ड होना चाहिए, क्योंकि उसी के हिसाब से वो मैच करते हैं उन सारी चीज़ों को कि आप रियल कैंडिडेट हैं या नहीं, कोई किसी अन्य की जगह पर कोई और तो व्यक्ति वहाँ पर एग्जाम देने नहीं आ गया है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद आइए जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर और भी क्या कुछ नया दिखाई देता है या नहीं।
इसके बाद उन्होंने कहा कि कोई भी जो एप्लीकेशन विड्रॉ एप्लीकेशन कर सकता है कैंडिडेट एग्जाम प्री के पहले इन सारी चीज़ों को लेकर रिकॉर्ड के इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, उन सारी चीज़ों को जानेंगे। इससे पहले देखते हैं कि लास्ट डेट एग्जामिनेशन जो रिसिप्ट है वो क्या है। तो उन्होंने कहा कि तीन मार्च 2020 को छः बजे से पहले आपको अपना फॉर्म भर लेना है, अन्यथा की स्थिति में आप इस साल भी एग्जाम में बैठ नहीं पाएंगे। छः से अगर छः पाँच छः दस हो जाएगा तो वहाँ पर आपका फॉर्म फिलअप एक्सेप्ट नहीं होगा। इसके अलावा एक चीज़ और वहाँ पर कि क्या नेगेटिव मार्किंग इस बार के एग्जाम में है, तो हाँ जी कंफर्म कर दिया है यूपीएससी ने, सीधा सीधा यहाँ बोल दिया है बड़े शब्दों में पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, और पेनल्टी वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग की गई है। नेगेटिव मार्किंग पिछले बार की तरह है, वन थर्ड है, अर्थात एक क्वेश्चन का जो होता है वन थर्ड आपको कटने वाला है अगर आपने एक से ज़्यादा अर्थात क्वेश्चन अगर गलत किए हैं तो, अर्थात जीरो पॉइंट थ्री थ्री जो नंबर होंगे वो आपके कटेंगे। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं। इसके बाद यहाँ पर facilitation counter for guidance of candidate के बारे में कुछ चीज़ें वहाँ पर उन्होंने बोली हैं, कुछ यहाँ पर सीरियल नंबर दिए हैं, ये सारी चीज़ें तो ठीक हैं। यहाँ पर बात की गई है एक और चीज़ की कि मोबाइल फ़ोन बैन है, आप एग्ज़ाम सेंटर में जाते समय वहाँ पर मोबाइल फ़ोन का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, इसलिए अपने मोबाइल फ़ोन ले जाने की वहाँ पर ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें आप जानते होंगे, मेरा अपना कुछ बताने का तरीका नहीं, यहाँ पर जो भी जानकारी है सिर्फ मैं वो आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। कई बार आप पूरी की पूरी जो होती है नोटिफिकेशन को नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ पैटर्न एग्जाम सिलेबस को ही पढ़कर रह जाते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें ध्यान में रखने की जरूरत है। कारण क्या है, क्योंकि यहीं पर आप थोड़ी देर बाद इसे और पढ़ेंगे तो वहाँ पर उन्होंने सीधा सीधा बोला है कि कोई भी वैल्यूएबल या कॉस्टली आइटम यदि वहाँ पर आप लेकर जाते हैं और वो खो जाता है तो वहाँ पर किसी भी तरीके से यूपीएससी या उनके सेंटर से उनकी उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अपनी कोई भी इस तरह की जो भी स्मार्ट वॉच है या फिर आपका कैलकुलेटर, पेजर, मोबाइल फ़ोन इत्यादि वहाँ पर प्रयोग नहीं किए जा सकते हैं, इसलिए उनसे आप उसे ना ही लेकर जाएँ तो ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि नेक्स्ट जो आइटम बोला गया है कि किन किन सर्विसेज यहाँ पर अप्लाइबल होती हैं, किस किस एग्जाम के लिए आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप करते हैं, किस किन सर्विसेज में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं इस एग्जाम को देने के पश्चात। तो देखिए यहाँ पर सारे इस गैजेट में जो सर्विसेज हैं, जैसे कि टोटल 24 सर्विसेज जो होती हैं एडमिट की जाती हैं, इसके अंतर्गत आप पोस्ट आती हैं जिनको आप फिल करके आप पोस्ट जो होता है अप्लाइबल हो सकती हैं। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख सकते हैं Indian administrative service, foreign service, Indian police service अर्थात आईएएस, आईएफएस, आईपीएस का है। उसके अलावा फिर आपका इंडियन पीएनटी अर्थात अकाउंट फाइनेंस का है, ऑडिट है, revenue service, defence account, revenue service, IT, ordnance factories है, इसके अलावा पोस्टल सर्विसेज है, सिविल अकाउंट्स हैं। ये सारी यहाँ पर देखिए ग्रुप ए की हैं। यहाँ पर फाइनली यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, इसमें रेलवे की आती हैं, डिफेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि arm forces, headquarter, civil services से रिलेटेड जो भी सारी चीज़ें आएंगी। उसके बाद यहाँ से बी का सेक्शन स्टार्ट होता था, ग्रुप बी की सर्विसेज यहाँ पर आती हैं। तो यहाँ पर group A, group A, group A और ग्रुप बी के कुछ सर्विसेज टोटल मिलाकर जो भी नंबर हैं वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 24 जो होते हैं आपको सर्विसेज इनके अंतर्गत आती हैं, अर्थात 24 पदों के लिए यहाँ पर सेवाएं आवंटित की गई हैं। आप इस एग्जाम में बैठकर इनमें से किसी न किसी एक पद को हासिल कर सकते हैं। ये पद हासिल कैसे होते हैं तो वो रैंकिंग के आधार पर होता है, जिसकी सबसे अच्छी रैंकिंग होती है वो आईएएस के पोस्ट होते हैं, फिर आईएफएस, आईपीएस ऐसे पोस्ट मिलते हैं। उसके बाद आपको ग्रुप ए और उसके बाद आपको ग्रुप बी। तो आपकी रैंकिंग डिपेंड करती है, उस पर आपको यहाँ पर पोस्ट मिलेंगे। तो हमने देखा 24 पोस्टर्स यहाँ पर हैं, बाकी कौन कौन सी हैं डिटेल में आपको देखना है तो नोटिफिकेशन आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर सारी चीज़ें एक बार ज़रूर अपने स्तर पर भी ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके अतिरिक्त कुछ जानकारियां दी गई हैं, जैसे कि आपको कितने पद यहाँ पर अलॉट किए गए हैं इस बार। तो यहाँ पर देख सकते हैं 24 vacancies reserve for the person who कह सकते हैं बेंचमार्क डिसेबिलिटी क्राइटेरिया। तो कौन कौन से चीज़ों के लिए जो डिसेबल्ड हैं, जैसे कि ब्लाइंडनेस है, लो विजन है, या disability of the cerebral palsy को लेकर है, लेप्रेसीज को लेकर है, तो यहाँ पर इस तरह की डिसेबिलिटीज़ को लेकर चौबीस पद आरक्षित किए गए हैं। टोटल जो पद हैं वो 496 हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सात सौ छियानवे जो पद हैं वो इसके लिए यहाँ पर इस बार के वैकेंसीज में निकाली गई हैं। ये बात ध्यान रखना कि इस बार पदों की संख्या काफ़ी कम रही है पिछले सालों की अपेक्षा। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखें, इस बार का कंपटीशन और भी ज़्यादा होगा और मेरिट जो होगी और भी हाई होने वाली है। तो कंपटीशन का लेवल इस बार हाई रहेगा क्योंकि यहाँ पर आपकी वैकेंसी नंबर ऑफ जो वैकेंसीज हैं वो कम आई हैं पिछली बार की अपेक्षा। तो ये चीज़ यहाँ पर एक कह सकते हैं कि बड़े एस्पेक्ट्स के रूप में देखा जाना चाहिए। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट प्रोस्पेक्ट्स के लेकर हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए इसके बाद यहाँ पर एक लिस्ट दी गई है, इस लिस्ट में क्या-क्या बातें कही गई हैं। तो देखिए यहाँ पर a list of service identified suitable for the person and benchmark disabilities with the physical requirement and functional classification, अर्थात ऐसी जानकारियां हैं जहां पर किस पोस्ट के लिए आपको किस कैटेगरी के अनुसार किस फंक्शन क्लासिफिकेशन में आपको किस प्रकार के फिजिकल रिक्वायरमेंट होने चाहिए, अर्थात शारीरिक क्षमता क्या कैसी होनी चाहिए उस पोस्ट के अनुसार, वहां पर उसकी सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर हर एक वक्त पद के अनुरूप, जैसे इंडियन सिविल सर्विसेज है, इसके बाद आप हर एक पदों के अनुरूप यहाँ पर आप जानकारी आ, देख सकते हैं। पूरी की पूरी आपको इसमें लिस्ट है, तो आप अपने लिस्ट के हिसाब से इसे चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी लंबी लिस्ट है, चौबीस पदों के लिए यहाँ पर सारी की सारी यहाँ पर जानकारी दी गई है, जिसे आप डाउनलोड करके एक बार चेक कर सकते हैं कि फिजिकल एबिलिटीज़ क्या होनी चाहिए बेसिकली आपको इन पदों के लिए अप्लाई करने के लिए। चलिए इसके बाद हम देखते हैं कि आप यदि इस एग्ज़ाम में बैठते हैं, एग्ज़ाम को फिलअप कर रहे होंगे, तो इस फॉर्म में आपको एक एग्ज़ाम सेंटर फिल करने के लिए आएगा। प्री के एग्जाम सेंटर और मेंस के एग्जाम सेंटर दोनों फिल करने के लिए आता है। तो अगर प्री का एग्जाम सेंटर बेसिकली ज़्यादा होते हैं और यहाँ पर मेंस के एग्जाम सेंटर कम होते हैं। प्री के एग्जाम सेंटर कम होने का कारण आपको पता है क्योंकि वहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अप्लाई करते हैं वो ज़्यादा होते हैं बजाय मेंस की अपेक्षा, और मेंस भी क्या होते हैं काफ़ी छट जाते हैं, आ, कैसे क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण ये प्रक्रिया होती है और इन्हीं सारे के कारण ये स्थिति आपको देखने को मिलती है। तो कौन कौन से सेंटर हैं जहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको नाम दिए गए हैं, जिसमें अगरतला, आगरा, अजमेर, अहमदाबाद, आइजोल, अलीगढ़, अनंतपुर, गुड़गांव। तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलर क्षेत्र में कौन कौन से सेंटर्स दिए गए हैं, इन सेंटर्स के यहाँ पर नाम आपको देखने को हैं। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आ, ये जो सेंटर है ये तो आपके प्री हो गए, मेंस के जो सेंटर है मेंस के सेंटर काफ़ी कम देखने को मिल सकते हैं। देखिए अहमदाबाद में है, आइजोल में है, बेंगलुरु, भोपाल, चंडीगढ़, चेन्नई, कटक, देहरादून, दिल्ली, दिसपुर अर्थात गुवाहाटी में है, हैदराबाद, जयपुर, जम्मू, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई जैसे सेंटर आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों के अतिरिक्त पटना है, प्रयागराज अर्थात इलाहाबाद नाम बदल गया है जरूर यहाँ पर, रायपुर, रांची, शिलोंग, शिमला, तिरुवनंतपुरम और आपका विजयवाड़ा, ये क्षेत्र हैं जहाँ पर आप मेंस का सेंटर आप ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम और कुछ चीज़ों को लेकर बात करते हैं तो आइए देख लेते हैं। चलिए सेंटर हो गया। सेंटर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर नीचे आपको ऑलरेडी अलॉट कर रखा है कि फर्स्ट अप्लाई फर्स्ट अलॉट, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अर्थात जो पहले अप्लाई करेगा, जिस सेंटर को चुनेगा, उसे पहले अलॉट भी वहां पर कर दिया जाएगा। अगर आपने देरी की तो हो सकता है आप अपने ही क्षेत्र के सेंटर में एग्जाम ना देने पाएँ, इसलिए लेट मत करिएगा, जितना जल्दी हो सके अपने फॉर्म को फिलअप करिए, अन्यथा की स्थिति में आपको दूसरे सेंटर भी जाना पड़ सकता है, अपने क्षेत्र शहर से बाहर जाना पड़ता है, जिसके कारण स्थिति ये होती है कि अगर आपको दूसरे सेंटर, दूसरे क्षेत्र या दूसरे शहर में जाना है तो आपके एग्जाम के एक दो तीन दिन पहले आने जाने, ट्रैवलिंग, रुकने, ठहरने इत्यादि की अलग से टेंशन होने लगती है। तो वहाँ पर इन सारे टेंशन से अगर दूर रहना है तो आप अभी फॉर्म आ चुका है, वीडियो अगर आप देख रहे हैं, अगर आप तक अभी तक आपको जानकारी नहीं थी, अभी तक आपने नोटिफिकेशन नहीं चेक किया था, तो अभी इस वीडियो को देखने के पश्चात तुरंत फॉर्म को फिलअप करना है। फॉर्म फिलअप करें, बाकी फिर आराम से आप पढ़ाई करें। तो यहाँ पर देख लीजिए, फर्स्ट अप्लाई फर्स्ट अलॉटमेंट की यहाँ पर आपको सुविधा दी गई। इसके अतिरिक्त और भी कुछ चीज़ों को अगर हम देखें तब बात करते हैं कि प्लान ऑफ एग्जामिनेशन क्या है इस बार के। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो एग्जामिनेशन है वो प्री और मेंस दो सेंटरों में बटा हुआ है। प्री को लेकर हम बात करें तो यहाँ पर प्री को ऑब्जेक्टिव टाइप में है और मेंस आपका रिटर्न में है। इसके अलावा आपका इंटरव्यू होना है यहाँ पर। तो ये सारी जो जानकारी है वो आपके इस आ, में भरी हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो प्री एग्जाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके अलावा जो आपका सिविल सर्विस का मेंस एग्जाम है वो रिटर्न एवं इंटरव्यू में यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। बाकी नोटिफिकेशन में आपको देख सकते हैं, इस नोटिफिकेशन में ये जानकारी यहाँ पर दी गई है। इसके अलावा कुछ और बात कर लेते हैं, ये तो प्री और मेंस के एग्जाम को लेकर हो गया, फिर आपका इंटरव्यू यहीं पर होना है। सिविल सर्विस एग्जाम के प्रीलिम्स एग्जाम को लेकर कमीशन है, क्वालिफाइड क्या होना चाहिए, अप्लायंस क्या होनी चाहिए, कौन से लोग यहाँ पर बैठ सकते हैं, तो वहाँ पर S C, S T, O B C, general category के लोग प्लस आपका E W S, economical weaker section, वो लोग भी बैठ सकते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से लोग हैं, यहाँ पर सारी चीज़ों को यहाँ पर अप्लायंस, एक्स सर्विस मैन, सभी लोगों के यहाँ पर सभी प्रकार के कैंडिडेट इस एग्जाम में बैठ सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर देखिए है, अगर आपको इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का एग्जाम है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज का है और इंडियन पुलिस सर्विसेज का है, तो वहां पर आपके एलिजिबिलिटी में आपका इंडियन सिटीजन होना मस्ट है। अगर आप इंडियन सिटीजन नहीं हैं तो आप इस एग्जाम के इन तीनों पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हैं। लेकिन इसके अतिरिक्त किसी भी अन्य पोस्ट के लिए ज़रूरी नहीं कि आप इंडियन हो, यहाँ पर अन्य लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कैसे लोग, यहाँ पर देखिए आपको नेपाली, भूटानी और तिब्बतन रिफ्यूजीज जो आपके 1962 एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ से तक जो होते हैं वहां पर भारत आ चुके हैं। I think यहाँ पर with the intention of permanently settling in India who came over to India before, अर्थात एक, एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले ऐसे लोग जो नेपाल, भूटान और तिब्बती रिफ्यूजी के रूप में भारत में परमानेंटली सेटल हो चुके हैं, वो लोग भी अन्य पोस्टों के लिए एलिजिबल हैं।
इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे लोग जो माइग्रेट होकर पाकिस्तान से, बर्मा से, श्रीलंका से और इसके अलावा आप East African, Kenya, Uganda, United Republic of Tanzania, Zambia, Malawi, Zaire, Ethiopia और वियतनाम जैसे देशों से परमानेंटली यहाँ पर आकर सेटल डाउन हो चुके हैं, वो लोग भी इस group B, A B C D के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। तो चलिए हमने ये देख लिया एलिजिबिलिटी आपको किस पोस्ट के लिए कौन से लोग यहाँ पर हो जाते हैं। आगे चलते हैं और कुछ चीज़ों की जानकारी लेते हैं। अगली बात आती है एज लिमिट को लेकर। तो इस पोस्ट में अर्थात यूपीएससी के लिए आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो यहाँ पर जो कैटेगरी है उस कैटेगरी के हिसाब से कितनी आयु की छूट दी गई है। तो बात करते हैं सामान्य कैटेगरी की। देखिए यहाँ पर अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपकी जो मिनिमम जो एज होनी चाहिए वो इक्कीस साल है और मैक्सिमम जो एज है वो आपकी बत्तीस साल है। वो भी कब तक? आपकी एक अगस्त 2020 तक ये आयु मानी जाएगी। और इसके लिए आपका जो होता है, जो डेट ऑफ बर्थ होता है वो दो अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद का नहीं होना चाहिए और एक अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे के, सॉरी, दो अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी के पहले का नहीं होना चाहिए और एक अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद का नहीं होना चाहिए जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है। चलिए यहाँ पर एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो हमने जनरल कैटेगरी की तो बात कर ली, लेकिन बाकी अन्य कैटेगरी क्या किसी प्रकार की छूट दी गई है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि age limit prescribe above below the relaxation, तो up to the maximum five year of candidate belongs to a schedule caste और अ शेड्यूल ट्राइब, अर्थात एससी और एसटी को यहाँ पर पाँच साल की छूट दी गई है। इसी तरह से अगर हम बात करें कि ओबीसी कैंडिडेट को क्या यहाँ पर किसी प्रकार की छूट दी गई, तो हाँ यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है तीन साल की छूट यहाँ पर ओबीसी कैंडिडेट को भी यहाँ पर दी गई है। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करते हैं किसी अन्य चीज़ों को लेकर कि जैसे कि तीन साल की जो छूट दी गई है डिफेंस सर्विस पर्सनल्स को भी जो डिसेबल हो गए हैं किसी न किसी कारण से। इसके अलावा पाँच साल की छूट दी गई है ई सी ओज और एस एस सी ओज, अर्थात जो एक्स सर्विसमैन इंक्लूडिंग आपका कमिश्नर कमीशनड ऑफिसर्स हैं उनको भी इसके अंतर्गत पाँच साल की छूट दी गई है। तो यहाँ पर S C, S T, O B C और एक्स सर्विसमैन और डिफेंस सर्विस में काम करने वाले लोगों को तीन से पाँच साल की रिलैक्सेशन अलग अलग उनकी एलिजिबिलिटी के आधार पर प्रोवाइड की गई है। लेकिन यहाँ पर जनरल कैटेगरी को एक जो एज है नॉर्मल है इक्कीस से बत्तीस है, बाकी के लोग तीन साल और पाँच साल की यहाँ पर छूट प्रदान की गई है। चलिए आगे की बात करते हैं। नेक्स्ट असाइनमेंट यहाँ पर जो इसके बारे में बात की गई है। देखिए बोला गया कि on a complaint of assignment including those who assign to assign assignment in the is due to the completed within one year from from एक अगस्त 2020 से अदरवाइज then the dismissal. यहाँ पर कुछ जानकारियां दी गई हैं कि किस तरीके से आप डिस्चार्ज या फिजिकल डिसेबिलिटीज़ हैं, मिलिट्री सर्विसेज हैं और इनवैलिडमेंट हैं, तो वहाँ उनको लेकर किस तरह की छूट इत्यादि दी गई। तो यहाँ पर अगेन वो फाइव ईयर्स बाकी सारी चीज़ें और उनकी डिटेलिंग किन किस आधार पर कहाँ कहाँ काम आप कर सकते हैं, किन किस तरह की किस किस को छूट दी गई है, बाकी आप उनकी डिटेलिंग वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। इन द मोटे मोटे टर्म में आपको एज रिलैक्सेशन की जो छूट है I think वो समझ में आ गई है, तीन से पाँच साल की छूट अलग अलग स्तर पर दी गई है। चलिए अब बात कर लेते हैं कुछ अन्य चीज़ों को लेकर। तो यहाँ पर जैसे एज कंसलेशन नोटिवाइज बाकी सारी चीज़ें आपको दी ही गई हैं।
चलिए बात करते हैं कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए। तो एजुकेशन को लेकर यहाँ पे कोई बदलाव नहीं किया गया। उन्होंने सीधे से बोला है कि आपको किसी भी विश्वविद्यालय से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, अन्यथा थर्ड ईयर अर्थात फाइनल ईयर में आप अगर अप्लाइड हैं या एग्ज़ाम दे रहे हैं या उस आ, साल हैं तो वहाँ पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं एग्ज़ाम के। या तो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो किसी भी यूनिवर्सिटी से स्ट्रीम में, किसी भी आपको स्ट्रीम में, चाहे आर्ट साइड हो, कॉमर्स हो, या कह सकते हैं आपका साइंस साइड हो, एम बी ए होल्डर, डॉक्टर या कुछ कुछ भी आप करें, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। अन्यथा आप थर्ड ईयर के फाइनल ईयर में या फाइनल ईयर में आप उस समय अर्थात इस ईयर आप होंगे तभी आप यहाँ पे एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं, उनकी क्राइटेरिया को कंप्लीट करते हैं। बाकी उन्होंने छूट इत्यादि आपको दे ही रखी है। चलिए नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की बात कर लेते हैं। अटेम्प्ट्स यहाँ पर किसको कितने हैं तो आपको पता है जनरल कैटेगरी को लेकर जो जो पिछली बार की जो कह सकते हैं कि जो छूट वहाँ पर किसी प्रकार की नहीं दी, कोई बदलाव नहीं किए गए हैं। बहुत सारे समय से बात चल रही थी इस चीज़ों को लेकर, एज रिलैक्सेशन को लेकर छूट और साथ ही साथ वहाँ पर नंबर ऑफ अटेम्प्ट कितने होने चाहिए। तो यहाँ पर इस वर्ष भी किसी प्रकार का कोई इसमें भी बदलाव नहीं किया गया है। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर बाकी आप पढ़ लीजिएगा इन डिटेल में, आपको जो मैंने पढ़ा है जो मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर आ, जो नंबर ऑफ अटेम्प्ट है वहाँ पर जनरल कैटेगरी के लिए छः हैं और ओबीसी वर्ग के लिए नौ है। बाकी एस सी एस टी के लिए किसी प्रकार के यहाँ पे नंबर ऑफ अटेम्प्ट को अप्लाई नहीं किया गया है, उनको छूट दी गई है सारी चीज़ों से, तो कितनी बार भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन हाँ, एज के अनुरूप अर्थात जब तक आपकी एज रिलैक्सेशन है एस सी एस टी वर्ग के लिए तभी तक आप अप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बाकी ओबीसी और जनरल जो होते हैं अपनी एज रिलैक्सेशन अर्थात इक्कीस से बत्तीस साल तक की एज में छः बार अप्लाई कर सकता है जनरल, और इक्कीस से सॉरी पैंतीस साल की एज तक ओबीसी जो होते हैं नौ बार ट्राई कर सकते हैं, अर्थात एग्जाम में बैठ सकते हैं। बाकी एस सी एस टी जो होते हैं अपने पाँच साल अर्थात इक्कीस से सैंतीस साल की एज में वो नंबर ऑफ अटेम्प्ट जितनी बार भी चाहें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहीं बाकी आप पढ़ेंगे तो वही सारी चीज़ें आपको डिटेल में यहाँ पर दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं इन सारी चीज़ों को। इसके अलावा प्री एग्जाम को लेकर कुछ ज़्यादा चीज़ें हैं, if candidate actually appear in paper. हाँ, यहाँ पर यह भी बात किया गया है कि आपका जो अटेम्प्ट होता है, कई बार ये पूछा जाता है कि अटेम्प्ट कब काउंट होता है, किस स्थिति में आपका अटेम्प्ट काउंट किया जाएगा और किस स्थिति में आपका अटेम्प्ट काउंट नहीं किया जाता है। तो देखिए यहाँ पर वो भी जानकारी दी गई है। An attempt at a preliminary examination shall be deemed to be an attempt to the civil service examination. If a candidate actually appear in any one paper in preliminary examination, तो भी यहाँ पर अर्थात अगर आप एग्जाम प्रीलिम्स एग्जाम को देते हैं तो आपका अटेम्प्ट गिना जाएगा। दूसरा, यदि मान लीजिए प्रीलिम्स में दो एग्जाम होते हैं, एक पे आपका जीएस का होता है, दूसरा आपका सी सेट का होता है। अगर आप एक भी पेपर में अटेम्प्ट में आपने दिया है, सॉरी आपने एक भी पेपर में आप अगर बैठे हुए हैं तो भी आपका अटेम्प्ट गिना जाएगा। तीसरा, यदि मान लीजिए आपने फॉर्म तो फिलअप कर दिया है लेकिन आप एग्जाम देने नहीं गए हैं तो वहां पर आपका अटेम्प्ट नहीं गिना जाएगा। इस चीज को क्लियर रखिएगा।
कि आपका अटेम्प्ट सिर्फ तभी गिना जाएगा जब आप एग्जाम सेंटर में जाकर वहाँ पर फॉर्म फिलअप करके और सॉरी जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स आता है उसको फिलअप करते हैं और वहाँ पर आप पेपर दे देते हैं, तभी आपका अटेम्प्ट गिना जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए आज ये वीडियो देखने के पश्चात आप वो फॉर्म को फिलअप करते हैं, लेकिन जिस डेट को एग्जाम होना है अर्थात इकतीस मई को, इकतीस मई 2020 एग्जाम डेट है इस वर्ष की, आप उस दिन एग्जाम देने नहीं जाते हैं तो आपका अटेम्प्ट नहीं गिना जाएगा। तो don't worry, अगर आप लेकिन फॉर्म फिलअप कर दीजिए, तैयारी करिए, अगर तैयारी फुल ऑफ नहीं हो पाती है तो आप वहां पर एग्जाम में ना जाए, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका अटेम्प्ट वहां पर फिर गिना नहीं जाएगा। Restriction of applying for the examination, कुछ आपको प्रतिबंध लगाए गए हैं सारी चीज़ों को लेकर जो बेसिकली आप लोगों के लिए नहीं है। बाकी सारी चीज़ें किसको कब किन स्थितियों में आपको uh, रोका जा सकता है इसको लेकर यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड बनाए गए हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होंगे, फीस को लेकर यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको जनरल कैटेगरी को सौ रुपये यहाँ पर आपको अप्लाइबल है। देखिए यहाँ पर बोल सीधा candidate excepting female, S C, S T, person with benchmark disabilities, candidate who are exempt for payment of fee के तहत वहां पर उन लोगों को छूट है। बाकी लोगों को यहां पर सौ रुपये यहां पर पेमेंट आपको करनी है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू वीज़ा, मास्टर कार्ड इत्यादि के माध्यम से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अपनी pay slip during a part second registration को रखना जरूरी है। पे इन कैश, बाई कैश, सारी चीज़ों को जो मतलब किस तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं, भर सकते हैं, उसकी जानकारी यहाँ पर आपको दी गई है। जनरल कैटेगरी को यहाँ पर उनको आप छूट नहीं दी गई है, बाकी आपको सभी लोगों को वहाँ पर छूट इससे दी गई है। चलिए अप्लायंस यहाँ पर बात हो गई, हमने उन सारी चीज़ों को देख लिया, डिसेबिलिटी देख ली, एलिजिबिलिटी हमने चेकआउट कर ली, आ, कितने अटेम्प्ट आप कर सकते हैं उसको देख लिया, कितनी छूट आपको सारी दी गई हैं। चलिए बाकी सारी बहुत सारी जानकारी इसमें दी गई, छोटी छोटी चीज़ें हमें एक बार पढ़ लेना चाहिए। आ, यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ों को लेकर यहाँ पर बोला गया है कि a candidate who is or has been declared by the commission to be guilty of, यहाँ पर अगर किसी कमीशन के द्वारा निम्न आधारों पर आपको दोषी पाया जा सकता है, वहाँ पर आपको एग्जाम से बैन भी किया जा सकता है, प्रतिबंध भी किया जा सकता है। तो उसके यहाँ पर दिया गया कि offering illegal gratification, apply applying pressure on, या फिर ब्लैकमेलिंग, थ्रेटनिंग, ब्लैकमेल इत्यादि एनी पर्सन। अगर आप इस तरह किसी प्रकार की गतिविधि में पकड़े जाते हैं तो वहाँ पर कमीशन जो होता है आपको दोषी पाएगा और वहाँ पर आपको बैन कर सकता है, इम्प्रिजन कर सकता है, जेल में डाल सकता है, सजा दे सकता है, जैसी सारी चीज़ों को लेकर। Uh, इसके अलावा resorting the following means in the connection with his candidate of the examination, namely यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें की कॉपी इत्यादि जो होता है थ्रू इम्प्रॉपर मीन्स, किसी चीज़ को लेकर नहीं जाना, पर्टिकुलर किसी पर्सन कनेक्टेड वहाँ पर आप नहीं पाए जा सकते, इन्फ्लुएंस द एग्जामिनर, अर्थात जो वहाँ पर गाइड एग्जामिनर होगा, जो चेकआउट कर रहा होगा, जो टहल रहे होंगे, उनको आप किस तरह प्रभावी प्रभावित प्रभाव नहीं डालेंगे, उनको यहाँ पर डराए धराएंगे धमकाएंगे नहीं, इस चार चीज़ों के बारे में यहाँ पर भी वो क्लियर आउट कर देता है कि ऐसी गतिविधि भी आप वहाँ पर दोषी पाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है कि सीधा सा मतलब आप ये समझ लीजिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है, किसी तरीके के आप नई टेक्नोलॉजीज़ के थ्रू नकल वकल करने की कोशिश मत करिएगा, किसी को वहाँ डरा धमका के पेपर में कुछ हासिल करने की कोशिश नहीं करना है, नहीं तो करियर वहाँ पर ख़राब हो सकता है, बैन किया जा सकता है। इसलिए पढ़ाई करिए, जाकर पेपर दीजिए शांति से, सिलेक्शन हो जाए तो वहाँ पर बाकी और टेंशन नहीं लेनी, सिर्फ पढ़ाई करना है और शांति से जाकर वहाँ पर एग्जाम देना है। एडमिट कार्ड जो होगा वो आपको तीन वीक पहले ही जारी कर दिया जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिए। यहाँ पर तीन वीक को में जो होता है आपको तीन वीक पहले ही एग्जाम के इकतीस मई को है तो उसके तीन वीक पहले, इक्कीस दिन पहले अर्थात दस ग्यारह मई से जो होता है आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। ई कार्ड, ई एडमिट कार्ड आएगा, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसको आप फोटोकॉपी भी करा सकते हैं और उसको आप लेकर जा सकते हैं। तो चलिए हमने इन सारी चीज़ों को देख लिया। आ, इसके अलावा देखिए कुछ चीज़ें बताई गई कि इंपॉर्टेंट क्या है। All communication to the commission should invariable contain the following particulars, अर्थात name and year of the examination, registration ID, roll number, name of candidate, complete postal address and given in the application. ये सारी जानकारी आपके पास हमेशा होनी चाहिए। अगर आपको फ्यूचर में कभी किसी तरीके की आ, कह सकते हैं कमीशन के साथ आपको वार्तालाप करनी हो, किसी को कोई समस्या हो जाती है पेपर इत्यादि को लेकर और किसी तरह के कह सकते हैं कि डाउट्स इत्यादि हो या पेपर सही तरीके से चेक नहीं हुआ या अन्य तरीके कोई चीज़ों को लेकर, तो हमेशा आपके पास ये रहेगा। और नेक्स्ट ईयर भी आपको अप्लाई करना हो तो यहाँ पर ये जानकारी रहती है, तो उसको अप्लाई करके पूरा फॉर्म फिलअप करने की जरूरत वहाँ पर नहीं पड़ती है। तो इसलिए अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो जो चीज़ें आपने फिलअप की है वो उसकी ईमेल ईमेल आप ज़रूर वहाँ पर भरा जाता है, ईमेल आपको भेज दिया जाता है। नेक्स्ट ईयर अप्लाई करते हैं या इन फ्यूचर आपको कमीशन के साथ किसी प्रकार का कम्युनिकेशन का स्थापित करना हो तो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ये आपको बहुत हेल्प कर देता है। तो इसके लिए हमेशा इस जानकारी को अपने पास ही रखें, ये आपको आगे हेल्प ही करता है। चलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो गई। इसके अलावा फिजिकल रिक्वायरमेंट्स को लेकर कुछ कोड यहाँ पर दिए गए हैं, तो वो सारी चीज़ें आप एक बार डाउनलोड करके पढ़ लेंगे। इसके अलावा चलिए अब हम आ जाते हैं प्लान ऑफ एग्जामिनेशन सेक्शन क्या दिया गया है। एग्जामिनेशन को लेकर देखिए सिलेबस और इसके पैटर्न लेकर कोई चेंज नहीं किया गया है, आप जैसा पहले से जानते रहे हैं वैसा ही यहाँ पर है। अर्थात अगर हम बात करें सिवाय इस बार के नंबर ऑफ पोस्टेस में कमी के अलावा यूपीएससी ने अपने नोटिफिकेशन में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ना ही उन्होंने अपनी एलिजिबिलिटीज़ को लेकर, ना ही एज रिलैक्सेशन को लेकर, ना ही वहाँ पर नंबर ऑफ अटेम्प्ट को लेकर, ना ही वहाँ पर फी इत्यादि को लेकर, ना ही वहाँ पर कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं कर सकता है, ना ही उसके पैटर्न, ना ही उसके सिलेबस, किसी तरह कोई परिवर्तन उन्होंने नहीं किया है। सिर्फ एक चीज़ वहाँ पर कम हुआ है और वो है आपका टोटल नंबर ऑफ जो होता है वैकेंसीज में कमी आई है। तो सिलेबस पहले से ही है, फिर से आप उसको जिनके पास होगा ऑलरेडी आप लोगों के पास डाउनलोड होगा, नहीं है तो यहाँ पर है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं पूरा फिर से पढ़ने के बजाय ऊपर नीचे करने के बजाय मैं आपको सीधा सीधा छोटे शब्दों में बता देता हूँ। देखिए जो पैटर्न रहा है वो ऐसा है कि एग्जाम तीन चरणी है, प्री, मेंस और इंटरव्यू। प्री में जो एग्जाम का है तरीका है वो ऑब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिव में भी आपका जो होता है दो पेपर होते हैं, एक आपका होता है प्री और दूसरा होता है मेंस। प्री जो होता है, सॉरी दो पेपर होते हैं जिसमें एक होता है जीएस का पेपर, दूसरा होता है सी सेट का पेपर।
प्रीलिम्स एग्जाम के तहत अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो पेपर आएगा वहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, जीएस के पेपर और आपका जीएस के पेपर में कुछ चीज़ें आती हैं। देखिए प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन बोथ है, एक होता है आपका क्वालिफाइंग नेचर का जिसको हम कहते हैं सी सेट, और दूसरा होता है आपका सॉरी दूसरा होता है आपका जीएस का पेपर। तो यहाँ पर ये दो पेपर होंगे जो आपको यहाँ पर दिखाई देता है। देखिए प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है, प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में पहला है और दूसरा पेपर। पहला जो पेपर है यहाँ पर आपको दिया गया है ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यहाँ पर दो घंटे का पेपर होना है, जनरल स्टडीज़ का होगा। और यहाँ पर आपका दूसरा जो पेपर है वो क्वालिफाइंग मार्क्स का है जिसमें आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लेकर आने हैं। इसके बाद वो बात करते हैं कि मेंस का जो एग्जामिनेशन है, मेंस का जो होता है एग्जामिनेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं रिटन एग्जाम होगा। इस रिटन एग्जाम में जो होता है पेपर ए और पेपर बी आपका लैंग्वेज का है, दोनों ही क्वालिफाइंग पेपर के हैं, तीन तीन सौ नंबर के पेपर आते हैं। इसके अलावा फिर आपको आता है जो इसके नंबर जो काउंट होते हैं, papers to be counted for the merit, अर्थात ऐसे पेपर जिनके नंबर आपके मेरिट में जाकर जुड़ाई जुड़ते हैं। तो ये कौन कौन से पेपर हैं उनको अगर आप देख लें तो यहाँ पर आपको जी एस ए का पेपर है ढाई सौ नंबर का है, फिर आपके चार जी जी एस के पेपर आते हैं, चारों भी आपके ढाई सौ नंबर के हैं। फिर आपके ऑप्शनल का पेपर आता है, ऑप्शनल में आपके एक सब्जेक्ट होता है जिसके दो पेपर होते हैं, उसके भी आपके यहाँ पर ढाई सौ नंबर होते हैं। तो इसके अलावा आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू यहाँ पर आपको दो सौ पचहत्तर मार्क्स का होता है। तो टोटल आपके दो हज़ार पच्चीस मार्क्स यहाँ पर बनते हुए आपके दिखाई देते हैं। तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बनती हुई दिखाई देती हैं कि total number of question, paper, उसका पैटर्न क्या है। अब बात आती है लैंग्वेज, यहाँ पर आप कौन कौन सी ले सकते हैं कि जैसा बोला गया है कि आ, दो लैंग्वेज के पेपर आपको मेंस में होने हैं और इन दोनों ही लैंग्वेज के पेपर में आपको एक पेपर जो होगा वो आपकी लोकल लैंग्वेज हो सकती है और दूसरा जो होता है इंग्लिश कंपलसरी है। जो लोकल लैंग्वेज है वहाँ पर अर्थात जो तमिल क्षेत्र के लोग हैं, तमिलनाडु के हैं वो तमिल ले सकते हैं, हिंदी भाषा क्षेत्र के लोग हिंदी ले सकते हैं, गुजराती हैं तो गुजराती ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो अभी आपकी एक लोकल लैंग्वेज होगी और एक आपका वहाँ पर इंग्लिश जो होती है कंपलसरी है। इसके अलावा कुछ अन्य चीज़ों की बात करें तो यहाँ पर एज ए ऑप्शनल सब्जेक्ट आप किन किन चीज़ों का चुनाव कर सकते हैं। तो देखिए नंबर ऑफ जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो 26 यहाँ पर इस बार हैं। इन 26 ऑप्शनल सब्जेक्ट्स में से ही आप किसी एक सब्जेक्ट का यहाँ पर चुनाव कर सकते हैं। और ये सब्जेक्ट इसमें कौन कौन से हैं, जैसे एग्रीकल्चर है, एनिमल हस्बेंड्री है, एंथ्रोपोलॉजी है, botany, chemistry, civil engineering, commerce and accountancy, economics, electrical engineering, geography, geology, history, law, management, mathematics, mechanical engineering, medical services, philosophy, physics, political science and international relation, psychology, public administration, sociology, statistics, zoology and literature of any one of the following language. अर्थात नीचे यहाँ पर कुछ भाषाएं दी गई हैं। अगर साहित्य के रूप में आपको किसी भाषा का चुनाव करना है तो इतनी भाषाएं आपको यहाँ पर तेईस I think लिखी हुई हैं जिसमें से आप चुनाव कर सकते हैं एज ए हिंदी साहित्य ऑप्शनल, सॉरी एज ए साहित्य के रूप में ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में चुनाव कर सकते हैं।
देखिए यहाँ पर जो भी पेपर आपका मेंस में होना है वो तीन घंटे का एक पेपर होगा, यहाँ पर रिटर्न में होगा, इस चीज़ का ध्यान में रखिएगा जो मेंस के लिए यहाँ पर अप्लाई करना है। तो ये सारी चीज़ें हो गई, हमने देख लिया कि पैटर्न क्या है, नंबर किस में कितना मिलने वाले हैं, किन सारी चीज़ों को लेकर, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बेटर अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर criteria determination of the percentage of the visual impairmency, अर्थात आपकी आंखों के चेकअप अर्थात कितना आपको दिखाई कितना देता है, आ, क्या मानक होते हैं कि आप कितना सही जो होती है दृष्टि होनी चाहिए, तो वहाँ पर उसके क्राइटेरिया आपको दिया गया है। तो worse eye best corrected, better eye best corrected, इसके अलावा परसेंटेज इम्पेयरेंट डिसेबिलिटी कैटेगरीज, तो यहाँ पर ये आपकी पूरी सारणी दी गई है। किसी को अपनी आंखों को लेकर प्रॉब्लम हो और ये आपको असमंजस में आता हो कि यहाँ पर क्या मैं एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ, मेरा नंबर और कितना है, तो वहाँ पर आप इसको चेकआउट करके यहाँ पर मिलान कर सकते हैं कि आप यहाँ पर अप्लाइबल होंगे या नहीं होंगे। चलिए ये सारी चीज़ें तो हमने यहाँ पर देख ली। कुछ अन्य चीज़ों को लेकर आप आते हैं द लास्ट में, हम यहाँ बात कर लेते हैं अपने सिलेबस को लेकर, लास्ट सेगमेंट जिसको हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए सिलेबस में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, जैसा हम पहले भी कह चुके हैं। प्री का जो सिलेबस है और जो मेंस का सिलेबस है यूपीएससी का जो आपके पास पहले से है वही सारा कुछ है। तो आइए सरसरी निगाह से एक बार हम देख लेते हैं। देखिए प्री का जो पेपर वन है 200 नंबर का होता है। यहाँ पर करंट इवेंट नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो भी करंट होगा वो आएगा प्री में, जीएस पेपर में। दूसरा है हिस्ट्री इंडिया और इंडियन नेशनल मूवमेंट आता है। तीसरा है इंडियन और वर्ल्ड ज्योग्राफी, जिसमें आपका फिजिकल, सोशल, इकोनॉमिकल ज्योग्राफी आती है इंडिया और वर्ल्ड की। फिर आपका पॉलिटी का सेक्शन है, इकोनॉमी है, जनरल एनवायरनमेंट का टॉपिक आता है और जनरल साइंस आती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर लेकर आपको क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है प्री के जीएस के टॉपिक में। इसके अलावा आपको पेपर टू जिसको हम कहते हैं सी सेट का पेपर होता है, सी सेट के पेपर में देखिए क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं। कंप्रीहेंशन है, interpersonal skill including communication skill, logical reasoning and analytical ability, decision making and problem solving, general mental ability और बेसिक न्यूमरेसी, अर्थात वही आपका आ, हिंदी का कॉम्प्रिहेंशन आपको आता है। इसके अलावा आपको रीजनिंग आएगी, मैथ आएगा और आपका आ, कह सकते हैं कि आपके निर्णय क्षमता को आकलित किया जाता है, आपके कम्युनिकेशन स्किल को वहाँ पर जांचा परखा जाएगा। तो ये तरीका है जहाँ पर आपको क्वालिफाइंग मार्क्स अर्थात सी साइड आपका क्वालिफाइंग है उसका नंबर नहीं जुड़ेगा, मेरिट जो बनेगी आपको जीएस के पेपर से बनेगी। मेंस में आप आएंगे तो मेंस के एग्जाम को लेकर यहाँ पर फिर से वही सारी चीज़ें आती हैं। देखिए लैंग्वेज के पेपर में आपसे क्या पूछा जाएगा इंग्लिश और हिंदी के पेपर में, तो वो यहाँ पर देख लीजिए। इंग्लिश का जो पेपर होता है वहाँ पर अगर हम बात करते हैं इन सारी चीज़ों को लेकर तो आपको कंप्रिहेंशन आता है, प्रेसी आएगी इंग्लिश के पेपर में, comprehension of given passage, precis writing, uses of vocabulary और एक कुछ शॉर्ट एसे लिखने को आते हैं।
तो यहाँ पर ऐसे छोटे ऐसे लिखने आते हैं, बहुत बड़े को लेकर यहाँ पर बात हम नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आपको प्रेसी, आपको एक राइटिंग आएगी अर्थात संक्षेपण करना होता है, कंप्रिहेंशन करना होता है, आपको एक कंप्रिहेंशन दिया जाएगा, उसमें जो क्वेश्चन आते हैं उसको सॉल्व आउट करना है और वोकैबुलरी का यूज़ करना आना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको इंग्लिश में आती हैं। हिंदी में भी सारी चीज़ें यही आती हैं, बस एक चीज़ और आपको एक्स्ट्रा जुड़ जाता है कि यहाँ पर आपको translation from English to Hindi, Indian किसी एक लैंग्वेज में करना आपको आना चाहिए, उसको चेकआउट करता है। बाकी चारों चीज़ जो इंग्लिश में पूछी जाती हैं वही यहाँ पर हिंदी में भी पूछी जाएंगी। तो ये तो हो गया हमारा लैंग्वेज के पेपर में। अब बात आती है एसे का। तो एसे आपको किसी भी टॉपिक का हो सकता है, अर्थात जीएस के किसी भी टॉपिक से रिलेटेड एसे पूछा जा सकता है। तो जीएस में कौन कौन से टॉपिक आते हैं वो भी आपको देख ले, एक बार देख लेते हैं जल्दी से। देखिए यहाँ पर general paper, general studies paper one का टॉपिक है। यहाँ पर आपको हिस्ट्री, इंडियन सोसाइटी और जियोग्राफी का पेपर आता है, जो आपको यहाँ पर बाकी उसके टॉपिक की डिटेलिंग दी गई है, जिसको आप एक बार सिलेबस को डाउनलोड कर लेंगे। ऑलरेडी I think आप लोगों के पास होगा प्रीवियस ईयर का, तो वही सारा कुछ है, कोई चेंजेस नहीं किया, एक शब्द का भी कोई चेंज यहाँ पर नहीं किया गया है। मोटे मोटे शब्दों में आपको बताता चल रहा हूँ, बाकी आप डिटेलिंग आप जाकर यहाँ पर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। पेपर टू की बात करें तो यहाँ पर आपका गवर्नेंस आता है, कॉन्स्टिट्यूशन अर्थात पॉलिटी से रिलेटेड, सोशल जस्टिस सामाजिक न्याय और इंटरनेशनल रिलेशन अर्थात अंतर्राष्ट्रीय संबंध से आएगा। पेपर थर्ड की अगर हम बात करें तो जीएस के पेपर थर्ड में आपको पांच सब्जेक्ट हैं, साइंस एंड टेक अर्थात टेक्नोलॉजी, विज्ञान प्रौद्योगिकी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट अर्थात अर्थव्यवस्था, बायोडाइवर्सिटी, एनवायरनमेंट पर्यावरण, सिक्योरिटी आपको आंतरिक सुरक्षा और डिजास्टर मैनेजमेंट आपदा प्रबंधन। चौथा पेपर आप सभी जानते हैं एथिक्स का होता है और यहाँ पर देखिए एथिक्स, इंटीग्रिटी और एप्टीट्यूड का आपका पेपर होता है। ये ऐसी ही चीज़ें आपकी कंप्लीट होती हैं तो उसके बाद आपको पूछा जाएगा ऑप्शनल सब्जेक्ट। ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में हम क्या चीज़ें चूज कर सकते हैं, तो वही आपके छब्बीस जो सब्जेक्ट अभी हमने ऊपर दिखाए उनका जो सिलेबस है वो नीचे आपको बाकी डिटेल में दिया गया है। इसके अलावा हिंदी साहित्य या किसी भी साहित्य का लेंगे तो उनका भी सिलेबस आपको नीचे डिटेल में दिया गया है। तो ये सारी जानकारी रही है जहां पर हमने देखा यूपीएससी ने इस बार अपने सिलेबस में कोई भी अर्थात नोटिफिकेशन में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया है। बेफिक्र रहिए, बस एग्जाम जो लोग प्रिपरेशन हो चुकी है वो तैयारी कर रहे हैं, उनकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो चुकी है तो उसे जांचने का समय आ गया है। वीडियो देख रहे हैं, वीडियो देखने के पश्चात अगर आपको जानकारी नहीं थी तो I think ये जानकारी आपके लिए काफ़ी सुलभ होगी, लेकिन इन सारी जानकारी को काफ़ी मैंने मोटे मोटे तौर पर बता दिया है। एक बार अपने स्तर पर नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिए, आपके लिए अच्छा होगा। नहीं तो मैंने जितनी भी जानकारी हो सकती है मैंने बता दी, इससे अतिरिक्त आपको उसमें कुछ मिलने वाला है नहीं। और आप जाकर फॉर्म फिलअप करें, फॉर्म फिलअप करने के पश्चात अपनी पढ़ाई को जो होता है एक व्यवस्थित कर लें, क्योंकि दो ही तीन महीने रह गए हैं तो अच्छे से प्रिपेयर कर लें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट किसी वीडियो में मिलेंगे तो अन्य चीज़ों पर के बारे में चर्चा करेंगे, प्रिपरेशन कैसे करनी है सारी चीज़ों को लेकर, तो वहाँ पर हम बात करेंगे। I hope आपको ये सारी नोटिफिकेशन से रिलेटेड जो भी यूपीएससी ने जारी की है ये आपको मदद करेगा। Thank you so much.